खबर Firozabad से। बयालीस साल बाद आया अदालत का निर्णय, पीड़ितों के साथ सरकार के बड़े दावे ख्याली पुलाव रहे। दस आरोपियों में नौ की हो गई मौत, जीवित बचे एक नब्बे वर्षीय आरोपी को हुई आजीवन कारावास की सजा। तत्कालीन मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री गांव आए, नेता विरोधी दल आए, तत्कालीन मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन पीड़ितों को आज भी मजदूरों की जिंदगी जीनी पड़ रही है। तत्कालीन मैनपुरी जिले के शिकोहाबाद कोतवाली क्षेत्र के साड़ूपुर गांव, वर्तमान Firozabad जिले के थाना मक्खनपुर क्षेत्र में 1981 में दलित जाटव समुदाय का नरसंहार हुआ। उस समय केंद्र में इंदिरा गांधी की सरकार थी, प्रदेश में वीपी सिंह मुख्यमंत्री थे। उस समय इस गांव में बदमाशों ने जाटवों के 10 लोगों को गोलियों से भून दिया था, जिसमें कैलाश, हरिशंकर, महेंद्र, सुरेश, प्रेम सिंह, चमेली, सगुना देवी व पार्वती बैकुंठी की मौत हुई। रिपोर्ट दर्ज हुई, प्रदेश में भूचाल आ गया था। ये मैनपुरी जिले में एक माह में ये दोहरा दलित हत्याकांड था। सहानुभूति के नाम पर गांव का मुख्यमंत्री वीपी सिंह, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने दौरा किया। विपक्ष के नेता पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने नेताओं के साथ पीड़ितों को हर संभव मदद का वादा किया, लेकिन आज तक कोई सरकारी वादा पूरा नहीं हुआ। सरकार द्वारा पीड़ितों को शिकोहाबाद नगर में पशु चिकित्सालय के ओएस दुकान दी, जिन पर दबंगों ने कब्जा कर लिया। ग्रामीणों ने शिकायत की तो कोई सुनवाई नहीं हुई। दिहुली के बाद साड़ूपुर कांड की आवाज पूरे देश और प्रदेश में जबरदस्त रूप से भूचाल ला दिया था। तत्कालीन मुख्यमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह को त्यागपत्र देना पड़ा था। मुख्यमंत्री की कुर्सी हाथ से धोना पड़ा था। अदालत के निर्णय के बाद पीड़ितों की प्रतिक्रिया, पीड़ित राम भरोसी लाल से बात की गई। इनके दो बेटे एक बेटी को हत्या हुई तो बोले निर्णय हुआ अच्छा है लेकिन लेट है। अदालत के निर्णय से खुश हैं। घायल प्रेमवती के परिवार के पांच लोगों की हत्या हुई। प्रेमवती का कहना है सरकार ने फ्री बिजली, सरकारी नौकरी के वादे किए, कोई पूरा नहीं हुआ, मात्र मन को समझाना हुआ। अदालत के निर्णय से खुश हैं, सम्मान है लेकिन लेट हुआ। पीड़ित राम नरेश ने कहा सरकार ने घोषणा काफी की, फायदा कुछ नहीं हुआ। शिकोहाबाद नाम में दुकानें थीं, दबंगों ने कब्जा कर लिया। फ्री बिजली का वादा किया, नहीं मिली। बिजली पकड़ी गई, लोगों को जेल जाना पड़ा। कोरी घोषणा साबित हुई।
पीड़ित महेंद्र सिंह ने कहा, सरकारी घोषणाएँ हुई, सुविधा कुछ नहीं मिली, काफी शिकायत की, कोई कार्रवाई नहीं हुई। पाँच परिजनों को गोली मारकर हत्या हुई थी। आज भी गरीबी व मजदूरों की जिंदगी जी रहे हैं। ग्राम प्रधान अरविंद कठेरिया का कहना है कि अदालत के निर्णय का स्वागत है, लेकिन नेताओं के वादे कोई पूर्ण नहीं हुए। साड़ूपुर गांव के लोग आज भी इस घटना को याद करके सहम जाते हैं, लेकिन अपनी पीड़ा छुपा नहीं पाते। दर्द चेहरे पर है। सरकार ने वादे खूब किए, लेकिन आज तक मिला कुछ नहीं। मजदूरों की जिंदगी जी रहे लोग अपनों को खोने का गम, गोलियों से भूने गए दस लोग घायल। मां प्रेमवती आज भी दर्द नहीं भूल पाती हैं।
हुई थी तो काफी नेता लोग आए थे, कौन कौन आया था?
यहाँ पे बीपी सिंह जी आए थे और अटल बिहारी वाजपेयी जी विपक्ष के नेता वो आए हुए थे।
हम्म।
पैदल मक्खनपुर से पैदल यात्रा की थी उनने और स्वरूपा रानी बख्शी जी आई थी, गृह मंत्री ज्ञानी जैल सिंह जी आए थे, उन्होंने घोषणाएं की थी। यहाँ पे
प्रधानमंत्री जी भी आई थी, इंदिरा गांधी जी शायद।
प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी आई थी, मगर यहाँ से उनका हेलीकॉप्टर वापस कर दिया था सुरक्षा न होने के कारण, और यहाँ पे उतरने नहीं दिया गया था उन्हें पे।
अभी तक गांव में वही कोरी घोषणाएं रही,
अभी गांव में कोई भी घोषणा कोरी की गई, मिला कुछ भी नहीं है, कोई भी सुविधा नहीं दी गई है।
जो कल निर्णय अदालत का आया है उससे क्या महसूस हुआ है? क्या
उससे संतुष्ट है? आया लेट आया, ये पहले आता जो व्यक्ति एक्सपायर हो गए हैं उनके सामने कुछ होता तो कुछ अलग ही वो होता। एक व्यक्ति को सज़ा मिली है, संतुष्ट हैं पर पूर्ण रूप से नहीं है अभी।
महेंद्र सिंह।
महेंद्र सिंह, आपके परिवार के लोग मारे गए, जिस प्रकार की घटना हुई थी उसके बाद क्या हुआ? आप लोगों को कुछ सरकार द्वारा मिला या नहीं मिला?
सर, मेरे तीन भाई और बहन मारे गए और सरकार ने घोषणा की थी कि हमें आपके बालक जब मेरे पिताजी से जब बालिग होंगे और नौकरी दी जाएगी, लेकिन अन्यथा उन्होंने कुछ नहीं किया। बालिग होने के बाद भी नौकरी नहीं दी गई और जब तक कोई घोषणा की वो दुकानें दी गई, वो जबरन किसी का कब्जा है और सरकार ने कभी आज तक कोई सुनवाई नहीं की। हम लोग गए भी शिकायत करने के लिए, मुख्यमंत्री जी से भी शिकायतें की कई बार, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। आज तक हम जो कर रहे हैं वैसे ही है। बड़े बड़े नेता भी आए, उन्होंने भी कहा था बिजली फ्री, सो आज तक बिजली फ्री भी नहीं, कनेक्शन भी करवाने पड़ रहे हैं। तो हमें आज तक जो है जैसे ही मजदूरी कर रहे हैं, भटक रहे हैं, कोई शांति नहीं है।
समय काफी लोगों को आपसे वायदे किए थे, दुकानें भी हॉस्पिटल में दी थी, काफी वो दी, क्या वायदा पूरे हुए, क्या हुआ?
हाँ। ना पूरे हुए।
हम्म, क्या क्या वायदा किया था सरकार ने?
सरकार ने जो किए मरे हुए लोग वापस नहीं करेंगे और सुविधा त्याग से करेंगे, बिजली तैयार फ्री देंगे और नौकरी भी मिलेगी।
हम्म, अच्छा, हम्म,
वो सरकार कोई वायदा पूरा हुआ नहीं।
दुकानें मेरी सब दुकानें चली गई। कब्जा कर कर ले पापा ने।
गाँव में एक दर्दनाक बीभत्स घटना हुई थी, उसका अदालत का निर्णय आया है, उस पर आपका क्या विचार है?
जो अदालत का जो निर्णय आया है वो है तो सम्मानपूर्वक, लेकिन उसमें थोड़ी लेट लपेटी ज़्यादा हुई। अब जब उसमें मुजरिम ही कम रह गए तो क्या निर्णय है, इससे संतुष्ट तो हैं, लेकिन लेट ही से थोड़े संतुष्ट नहीं है।
जिस प्रकार ग्रामीण उन लोगों पीड़ितों का आरोप है कि सरकार द्वारा दावे किए गए, वादे किए गए, लेकिन उनके साथ कोई ऐसा नहीं किया गया जो उन्हें संतोषजनक रहता। क्या रहा है इनके प्रति ऐसा?
सरकार द्वारा वादे तो बहुत किए गए, लेकिन उनके वादे जो किए गए वो पूरे नहीं हुए। उन्होंने सरकारी नौकरी देने के वादे किए, कुछ ज़मीन भी देने के वादे किए और आवास भी उपलब्ध कराने के, लेकिन ये सब कोई निर्णय मान्य नहीं हुए और ना ही ये पूरे हो सके।
Firozabad से ब्रजेश राठौर की रिपोर्ट, जन कल्याण न्यूज़।